हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त Professor Vfx और आपका स्वागत है Photoshop के एक नए Tutorial में। Tutorial शुरू करने के पहले एक दो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। मैं यूट्यूब पे लगभग 10 साल से वीडियो बना रहा हूं, लेकिन अभी तक मेरा सब्सक्राइबर सिर्फ और सिर्फ साठ हज़ार ही है। तो मैं आप सबका Help चाहूँगा कि इसे मैं एक लाख तक पहुँचा सकूँ। तो आपको सिर्फ दो सेकंड लगेगा मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने में। इससे होगा ये कि ये बाकी लोग को भी फिर मेरा वीडियो दिखा पाएगा, तो इससे मेरा थोड़ा ग्रोथ होगा। और होगा ये कि हम एक कम्युनिटी बिल्ड कर पाएंगे जहाँ पे हम लोगों के साथ ग्राफिक डिज़ाइनिंग या फिर बहुत सारी विजुअल चीज़ शेयर कर पाएंगे और एक अच्छे का और एक नेटवर्क बिल्ड कर पाएंगे जहाँ हम एक दूसरे की Help करेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि आप आप मेरा यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और उसके बाद और एक चीज़, मैंने रिसेंटली इंस्टाग्राम भी ज्वाइन किया है, आप इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो करें तो वहाँ भी मैं बहुत कुछ शेयर करता हूँ। तो यही था बात बोलने का मुझे। अब हम शुरू करते हैं अपना Tutorial. तो चलिए हम अपना Tutorial शुरू करते हैं, ठीक है। तो ये देख रहे हैं हमारा जो इफेक्ट है, बहुत सुंदर सा इफेक्ट है। तो ये करने के लिए मुझे बहुत सारे फ़ोटो क्लिक करने पड़े, ठीक है। जैसे कि मैंने अपने दोस्तों के साथ गया था और यहाँ पे फ़ोटो क्लिक किया। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दो तरह के फ़ोटो क्लिक किए, एक ऊपर एक नीचे। अगर आप चाहे तो एक ही में दोनों ले सकते हैं। हम क्यों नहीं ले पाए, क्योंकि मेरे पास वहाँ पे जहाँ पे गए थे हम लोग वहाँ पे नहीं मिल रहा था, वहाँ लकड़ी नहीं मिल रहा था, अवेलेबल नहीं था। तो हमारे पास एक ही लकड़ी था, तो हमने एक ही से ही एक एक करके ऊपर नीचे ले लिया। आप चाहे तो एक ही में कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और अलग अलग करें तो भी प्रॉब्लम नहीं है। और दूसरी बात ये कि ज़रूरी नहीं कोई पार्क में जाए आप, आप घर में बैठ के आप अपने घर में भी ये चीज़ कर सकते हैं। क्योंकि देखिए मैंने एंड में क्या किया था, एक Background का इमेज ले लिया था। तो आप क्या करेंगे कि आप Background कोई भी यूज़ कर सकते हैं, इंटरनेट से डाउनलोड करके कोई भी Background यूज़ कर सकते हैं। इससे सुंदर सुंदर Background भी अवेलेबल है, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम लोग हमने इसे पार्क में जाके शूट किया था। तो आप भी चाहे तो ऐसे करके घर में या पार्क में या कहीं भी छत पे कहीं भी आप ऐसे करके अपना हिसाब से ऐसे पिक्चर को शूट कर सकते हैं। उसके बाद उसको हम मेन काम जो होगा Photoshop में करेंगे। तो अब हम शुरू करते हैं अपना Tutorial. यहाँ से हम इसको कर देते हैं बंद, क्योंकि ये ऑलरेडी किया हुआ है। तो अभी हम इसे बंद कर देंगे, ठीक है। इसमें से हमको दो पिक्चर चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ये और ये पिक्चर को ले आऊँगा साथ में।
तो यहाँ पे दोनों पिक्चर आ गया है। अब मुझे क्या करना है, दो पिक्चर यहाँ मेरे पास, ठीक है। तो मुझे करना क्या है, मुझे बनाना है selection, ठीक है। selection कैसे बनेगा, selection कैसे बनेगा, इसके लिए क्या होगा कि हम इस लकड़ी के नीचे का पूरा पार्ट और हाथ घड़ी तक, घड़ी तक पूरा ऐसे करके यहाँ से काट लेंगे, ठीक है। ये करेंगे हम। काटने के लिए अगर अभी तक आप एक्सपर्ट नहीं बन पाए हैं selection में, तो इस वीडियो के नीचे एक लिंक है जहाँ पे एक प्लेलिस्ट है, जहाँ पे दो तीन वीडियो है, वहाँ क्लिक कीजिए आप। वो दो तीन वीडियो अगर देख लेंगे आप तो आप selection में एक्सपर्ट बन जाएंगे। तो यहाँ पे मैं, मेरा फेवरेट टूल है पेन टूल, मैं वही यूज़ करता हूँ। पर अगर आपका फेवरेट टूल कुछ और है और अगर आपका selection easy है थोड़ा सा, क्योंकि मेरा देखिए यहाँ, यहाँ जो लकड़ी है वो भी ब्राउन है और लकड़ी के पीछे जो ग्राउंड है वो भी ब्राउन है, तो यहाँ मैं लेसो टूल यूज़ नहीं कर सकते, तो मैं यहाँ पेन टूल यूज़ करूँगा। पर अगर आपको पेन टूल में तकलीफ़ है तो आप कोई कोई और टूल यूज़ कीजिए, या तो आप मेरे इस वीडियो के नीचे लिंक है पेन टूल का Tutorial के बारे में, आप वो देख लीजिए, उसके बाद आप इस selection बहुत ही ईजिली कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ फटाफट इसका selection कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद हम इफेक्ट बनाएंगे, ठीक। तो यहाँ मैंने selection बना लिया है। selection बनने के सबसे पहला चीज़ आपको ये करना है, आपको जाना है यहाँ पाथ्स है, वहाँ पे देखिए ये लिखा है वर्क पाथ, मतलब कि अगर आप फिर से अगर पेन टूल लेकर बनाना शुरू करेंगे इसके ऊपर वो बन जाएगा, इसको ओवरराइट कर देगा। इसको ड्रैग करके आपको यहाँ न्यू में क्लिक करना है, तो आपका ये पाथ सेव हो जाएगा। अब ये पाथ वन हो गया है। अब आप कुछ बनाएंगे तो इसके ऊपर नहीं बनेगा, वो अलग से नया फिर वर्किंग पाथ बना के उसके ऊपर बनाएगा। तो ये होने के बाद इसे छोड़ दे यहाँ पे, इसे लेयर में जाके ऑफ कर दे। अब हम जो दूसरा इमेज था वो इमेज को यहाँ पे लेके आएंगे।
ये इमेज लाने के बाद अब हम इसके ऊपर वाले पार्ट का, अब हम इसके ऊपर वाले एरिया का selection बनाएंगे। तो यहाँ मैंने दोनों का selection बना लिया है। ये नीचे वाला पार्ट को भी हम एक बार ड्रैग करके न्यू पाथ पर क्लिक करेंगे तो ये पार्ट टू बन जाएगा। अब हमें क्या करना है, अब जो सबसे बोरिंग पार्ट था वो ख़त्म हो गया है। अब जो है बस इंटरेस्टिंग पार्ट बचा हुआ है। अब हम क्या करेंगे, दोनों का selection बना के दोनों को अलग कर देंगे। तो यहाँ पे कोई भी पाथ में अगर राइट क्लिक करके करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और कहेंगे मेक selection, तो यहाँ पे आता है फेदर। फेदर दे देना आपको दो, क्योंकि ये बहुत ही बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी पिक्चर है, तो दो, दो ठीक रहेगा। तो दो देने के बाद ओके प्रेस करेंगे और यहाँ प्रेस करेंगे लेयर में आके control J, control J click कीजिए। अब मैं इस लेयर को बंद कर दूंगा, ठीक है। तो देखिए मेरा ये ऊपर वाला selection बहुत सुंदर आया है, ठीक है। अब हम नीचे वाले को ऑन करेंगे और यहाँ पे जो हमारा पहला पाथ था वहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और करेंगे मेक selection, और यहाँ पे भी जो दो है पिक्सल वो ठीक है, ओके प्रेस करके फिर यहाँ पे आ जाएंगे लेयर्स में और यहाँ राइट क्लिक करेंगे और करेंगे, सॉरी यहाँ पे सेलेक्ट करके प्रेस करेंगे कंट्रोल जे और यहाँ पे ये हटा देंगे। तो देखिए हमारा आधा काम ऑलमोस्ट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, Background लेके आएंगे। तो Background मैंने क्लिक किया था, आपको याद होगा। अगर आपके पास, अगर आपके पास कोई और भी Background है तो भी काम चलेगा। तो मैं इसे ड्रैग करके यहाँ लेके आऊँगा।
और इसे मैं प्लेस सबसे पीछे डाल दूंगा। ये हमारा Background है इसलिए ये सबसे नीचे आ जाएगा, लेयर्स पैनल्स में सबसे नीचे आ जाएगा। तो आप देखेंगे हमारा आधा काम ऐसे ही हो गया। अब एक दो चीज़ एडजस्टमेंट मुझे करना है। सबसे पहले हम इस लेयर में थोड़ा ब्लर डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट है। अगर बाय चांस अगर ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट आपका, आपका नहीं है तो आप राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। पर यहाँ पे ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट है, आप देख सकते हैं, तो इसे रहने देंगे और जाएंगे यहाँ पे फिल्टर में। फिल्टर में ब्लर के अंदर आता है Gaussian blur, right. Gaussian blur लेंगे और इसे थोड़ा थोड़ा ब्लर कर देंगे, ठीक है। तो अभी आप देख रहे हैं ब्लर पूरा पूरा अप्लाई है, पर ऐसा नहीं होगा। हम यहाँ पे एक मास्क यूज़ करने वाले हैं, तो ब्लर हम यहाँ पे पाँच के आसपास रख सकते हैं, ठीक है। तो ये ब्लर हो गया। यहाँ पे देखिए हमारा एक मास्क बन गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ले लेंगे ग्रेडियंट टूल, जो कि ब्लैक टू वाइट होना चाहिए, ब्लैक टू वाइट या वाइट टू ब्लैक होना चाहिए। अब हम इसे ऊपर से नीचे ड्रैग करेंगे, ठीक है। ये उल्टा हो गया, अभी हमको नीचे से ऊपर करना है क्योंकि हम चाहते हैं कि नीचे वाला पार्ट शार्प रहे और पीछे वाला ब्लर हो जाए, ठीक है। तो हम फिर से नीचे से ऊपर ड्रैग कर लेंगे। अब आप देखेंगे पीछे ब्लर हो गया, जो ग्राउंड जो है वैसा का वैसा ही है, ठीक है। तो इस तरह से आप एक इसको बोलते हैं फेक, जो डिफोकस इफेक्ट डाल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद यहाँ पे इसका एक फेक शैडो क्रिएट करेंगे। यहाँ देखेंगे यहाँ शैडो नहीं है, तो हमको यहाँ पे इसका शैडो चाहिए। शैडो के लिए हम इसी लेयर को कर लेंगे डुप्लीकेट, तो इसे भी बंद कर देते हैं, इस लेयर को सेलेक्ट करते हैं और प्रेस करते हैं control G. Control G press करेंगे तो एक कॉपी बन जाएगा। और हम नीचे लेयर को सेलेक्ट करके प्रेस करेंगे कंट्रोल टी ट्रांसफॉर्म के लिए और राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे आता है रैप, रैप ले लेंगे, ठीक है। रैप लेके उसको इस तरह से जैसे शैडो होता है आपका उस तरह से इसको प्लेस करेंगे, ठीक है। इसके बाद ले लेंगे इरेजर टूल, इसको एंटर प्रेस करके ये आपका हो गया। अब आप ले लेंगे इरेजर टूल। इरेजर टूल लेने के बाद उसका हार्डनेस जो होगा एकदम कम कर देंगे, ठीक है। और इसको यहाँ यहाँ इरेज कर देंगे इस तरह से, तो ये इरेज हो गया।
अब क्या करेंगे, इसमें क्लिक करेंगे कंट्रोल क्लिक, कंट्रोल क्लिक करेंगे तो ये selection बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका यहाँ ब्लैक है, आगे ब्लैक है, पीछे वाइट है, तो इसको यहाँ अप्लाई करने के लिए हमको प्रेस करना होगा alt back space. Alt back space करेंगे तो ये हो जाएगा ब्लैक। और इसके बाद इसका जो मोड हो जाएगा वो हो जाएगा ओवरले, ठीक है। अब नीचे वाला लेयर को ऑन करेंगे और इसका ओपेसिटी कर देंगे कम, ठीक है। और इसके बाद इसमें थोड़ा ब्लर भी डालना होगा हमें, तो जाएंगे फिल्टर में और यहाँ ब्लर है, ब्लर में है गॉसियन ब्लर, गॉसियन ब्लर यहाँ पे ऐड कर देंगे और इसका ओपेसिटी थोड़ा और कम करेंगे। और एक बार इरेजर टूल लेके मैं थोड़ा सा एंड में ज़्यादा आ रहा है तो यहाँ पे थोड़ा कम कर दूँगा। तो ये हमारा ये सेट हो गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम अपना Background को थोड़ा और सुंदर बनाएंगे। उसके लिए यहाँ लेंगे हम, उसके लिए क्या करेंगे, एडजस्टमेंट में क्लिक करेंगे। यहाँ जो एडजस्टमेंट लेयर है वहाँ क्लिक करके यहाँ पे लेंगे ग्रेडियंट मैप, ये ले लिया। इसको अब हमें चूज़ करना है, हम जाएंगे पहले वाले कर्सर में, वहाँ पे हम ले लेंगे कुछ ब्राउन जैसा कुछ, जैसा यहाँ पे आपको दिखता होगा ऐसा ऐसा कुछ चाहिए हमें। तो एक ब्राउन जो पत्ता का जो कलर होता है, सूखा हुआ पत्ता का, वैसा कुछ कलर लेंगे, ऐसा कुछ। और प्रेस करेंगे ओके। ओके प्रेस करने के बाद इसको, इसका जो अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद इसको हम कर देंगे जो ब्लेंडिंग मोड है वो हो जाएगा ह्यू, ऐसा कुछ। अब देखिए इसका इफेक्ट बहुत ज़्यादा पड़ रहा है और ये थोड़ा लाइट हो गया, तो हम थोड़ा और डार्क यहाँ चूज़ करेंगे, ओके। और इसका ओपेसिटी थोड़ा कम कर देंगे। इसके ऊपर और एक लेयर आएगा एडजस्टमेंट लेयर, या आप यहाँ जाके इमेज में जाके एडजस्टमेंट भी ले सकते हैं, कर्व से ही हमको। तो हम पर यहाँ से लेंगे एडजस्टमेंट लेयर में जाके लेंगे कर्व्स, कर्व ले लिया हमने। अब इसे थोड़ा सा हम कॉन्ट्रास्ट बढ़ाएंगे इसका, ठीक है। और इसमें तो इस तरह से आप ना जो पीछे वाला लेयर को एडजस्ट करेंगे, ठीक है। ये हमको चाहते थोड़ा सा और थोड़ा डार्क करना चाहते हैं तो थोड़ा डार्क भी कर सकते हैं, ठीक है। ये होने के बाद मैं अपना जो इमेज एडिट किया था उसमें और एक चीज़ किया था मैंने, एक लेंस फ्लेयर डाला था। तो मैं इसके लिए एक नया लेयर बनाऊंगा इसके ऊपर और इसको इसमें डालूंगा ब्लैक कलर। तो मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर लिया है, उसके ऊपर हम जाएंगे फ़िल्टर में और यहाँ रेंडर के अंदर है लेंस फ्लेयर। लेंस फ्लेयर में आपको क्लिक करना है। वो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह आ जाएगा। तो इसमें आप इसको यहाँ मूव कर सकते हैं, ठीक है। इसका तो आपको प्रेस करना है ओके। ओके प्रेस करने के बाद आपको जाना है ब्लेंडिंग मोड में और इसको Change करना है स्क्रीन के अंदर में। तो स्क्रीन Change करके आप इसको यहाँ, सॉरी, इसको यहाँ लगा देंगे। इसके बाद मैं थोड़ा और एडजस्टमेंट करूँगा कर्व में, क्योंकि अब मुझे तो और डार्क करना है इसको। तो ये हमारा इफ़ेक्ट तैयार हो गया है। आप भी ये इफ़ेक्ट करके मेरे फेसबुक के पेज या फिर मेरे इंस्टाग्राम में आप मुझे भेज सकते हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, मैं बहुत ही जल्द एक वीडियो कॉन्फ्रेंस करूंगा जहां आप मुझे अपने मोबाइल या लैपटॉप से ज्वाइन कर पाएंगे और आपके मन में कोई भी सवाल होगा ग्राफिक डिज़ाइन के ऊपर या करियर ग्रोथ के ऊपर या कोई टेक्निकल क्वेश्चन होगा कोई सॉफ्टवेयर के ऊपर, आप कुछ भी मुझे डायरेक्ट पूछ पाएंगे, मैं उसका जवाब उसी टाइम दूंगा और कोशिश करूंगा कि आपका हर सवाल का जवाब दे पाऊँ। तो इसी तरह आप मुझे फॉलो करते रहें। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, सब्सक्राइब जरूर कर लें मुझे। अगले Tutorial के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए good bye, keep learning, keep watching.